असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूं शारीब खान और आप देख रहे हैं और टाइप नौली चैनल बहुत जवर्दस वीडियो लेकर का है हूं चलिए शुरू करते हैं वीडियो और वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कर दो वीडियो को लाइक कर तो ठीक है चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो दंगे कराएंगे लोगों को मरवाएंगे हिंदू मुस्लिम में बाटेंगे बच्चा पानी से प्यास से मर जाओ उते पानी नहीं पिलाएंगे यह लोग सेवा भाव की बात करते हैं चालेंज यहां बोल रही हूं खुले आप लोगों के साथ शेयर करूँगा एक तस्वीर वायल होती है जिसमें एक लड़का एक बेटा अपने बाप को गसीट कर लेकर जाता है मतलब कि एक बेटा जिसका बाप खतम हो जाता है गुजर जाता है मर जाता है वो अपने बाप को गसीट कर शमशाग ढाट लेकर जा किस वज़ा से लेकर जाता है क्योंकि उसके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो अपने बाप का इलाज करवा सके उसके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो अपने बाप को किसी गारी पर शमशाब घाट ले जा सके इसलिए गसीट कर शमशाब घाट लेकर जाता है यह तस्वीर अपने आप में बहुत कुछ ब्यान करती है यह तस्वीर किसी मीडिया वाले को किसी गोती मीडिया को नजर नहीं आएगी यह तस्वीर उन भगवादारियों को नजर नहीं आएगी जो सिरफ नफरत फलाने का काम करते है जो सिरफ हिंदू मुस्लिम करके नफरत फ़लाते है इसके इलावा वो कुछ नहीं कर सकते जिन गरीबों के पास डिगरी है लेकिन नोकरी नहीं है रोजगार नहीं है उन पर बात नहीं करेंगे ये बात करेंगे हिंदू मुस्लिम पर नफरत फ़लाएंगे इसलाम को मुसल्म लोगो ख़त्ले की बात करेंगे, लेकिन इन पर बात नहीं की जाएगी, ये भी तो एक हिंदू था, इसकी स्पोर्ट नहीं की जाती, हो सकते हैं कि ये दिलित हो, क्योंकि ये भग्वादारी, इन दिलितों को छोटी जात का समझते हैं, इन पर जुलम करते हैं इन दिलितों को मंदिर के अंदर जाने से मना किया जाता है वहाँ पर जाकर ये पूजा नहीं कर सकते हैं हो सकता है कि ये दिलित हो इसलिए इसकी स्पोर्ट नहीं की जारी है तो इंसान, इंसानगत के लिए मदद तो कर सकते हैं लेकिन नई, ये भगवादारी किसी प्यासे को पानी नहीं पिलाएंगे, ये भगवादारी किसी गरीब को खाना नहीं खलाएंगे, ये भगवादारी किसी गरीब का साथ नहीं देंगे, ये भगवादारी सिर्फ अपनी उकात दिखाएंगे, कि मुसल्मानों को इसलाम को ख खत्रम करना हुर अपनी उकाद दिखानी हैं स विडियो को अस विडियो को सब्सक्राइब करो कमेंट करो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो आपका भाई बहुत मेहनत कर रहा है इंशालला हो ताला बहुत ही जल्द एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आऊंगा गोधी मीडिया को जितने भी जूटे लोगें सबको एक्सपॉस करूंगा सबकी पॉल और बहुत ही जल्दी इंशालला हो ताला एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आऊंगा तब तक के लिए खुदा हाफिए